Students, today I'll explain your next chapter how to tell wild animals. तो how to tell wild animals का मतलब क्या होता है? यहाँ पे जो टेल वर्ड दिया हुआ है जिसका मतलब होता है आइडेंटिफाई करना। तो how to tell wild animals means wild animals को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे पहचानेंगे, कैसे रिकग्नाइज करेंगे। तो इस चैप्टर में पोएट बता रहे हैं कि आप जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं उनको कैसे रिकग्नाइज करेंगे। तो आइए देखते हैं फर्स्ट पैसेज में पोएट बता रहे हैं कि if ever you should go by chance to jungles in the east. To jungle in the east का मतलब है इन द द ईस्ट का मतलब है जो वर्ल्ड का ईस्टर्न पार्ट है वहाँ के जो जंगल्स हैं, यदि कभी बाय चांस आप वहाँ पर जाते हैं। And if there should to you advance, advance का मतलब हुआ है, होता है कि कोई चलता हुआ आए, टू गो फॉरवर्ड मीन्स आगे आना, आगे बढ़ना। तो वहाँ पर आपकी तरफ आगे बढ़ता हुआ कोई एक a large and tawny beast, एक भारी भरकम और टॉनी बीस्ट, टॉनी का मतलब होता है येलोविश ब्राउन, मीन्स पीले और भूरे कलर का कोई बीस्ट मीन्स एनिमल आपकी तरफ यदि आता है। इफ़ ही रोर्स, और यदि वो दहाड़ता है, एट यू आप पर, एज यू आर डाइंग, जैसे कि आप मरने वाले हो, मीन्स उसकी दहाड़ सुनकर जैसे कि आपके प्राण ही निकल जाएं। You will know it is the Asian lion, तो आप तुरंत पहचान लोगे कि ये कौन है, एशियन लॉयन है। मीन्स ऐसा यदि कुछ सिचुएशन आप देखते हैं तो आप तुरंत उसे पहचान लोगे कि ये एशियन लॉयन है। तो फर्स्ट पैसेज में पोएट ये बता रहा है कि आप एशियन लायन को कैसे रिकग्नाइज करेंगे, कैसे पहचानेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आई थिंक आपको फर्स्ट पैसेज बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं second passage. Or if sometime when roaming around, or, or if sometime when roaming round, a noble wild beast greets you. Or अथवा if sometime कभी कभी, when roaming round, roaming का मतलब क्या होता है, वॉकिंग करना, वॉन्डरिंग करना, जब आप व्यर्थ घूमने के लिए निकलते हैं राउंड के चारों तरफ। A noble wild beast, wild का मतलब जंगली, बीस्ट का मतलब एनिमल, ग्रीट्स मीन्स आपको मिलता है, स्वागत करता है मीन्स आपको मिलता है, यू आपको। अ नोबल, नोबल का मतलब यहाँ पर दिया हुआ है हैविंग एडमायरेबल क्वालिटीज़, मतलब एक शानदार जानवर जब आपको मिलता है, एक क्वालिटीज़ से परिपूर्ण एक जानवर आपको मिलता है, और साथ में क्या होता है उसके साथ with black stripes on a yellow ground, means उसकी येलो स्किन पर ब्लैक स्ट्राइप्स होती हैं। ब्लैक स्ट्राइप्स आप इस फिगर के माध्यम से देख सकते हैं कि ये जो एनिमल है इस पर क्या है कि स्ट्राइप्स दिख रही हैं। देखिए ब्लैक कलर की पट्टियां टाइप की दिख रही हैं, स्ट्राइप्स दिख रही हैं उसकी येलो स्किन पर। ये कुछ ऐसा दिखता है येलो ग्राउंड पर, तो just notice if he eats you, तो ठीक आपको ध्यान देना क्या वो आपको खाने की तरफ बढ़ता है, मीन्स यदि वो आपको खाने की तरफ बढ़ता है, आपको खाने के लिए आता है, the simple this simple rule may help you learn, तो इस रूल से आप आसानी से पहचान सकते हैं कि वो कौन है, the Bengal tiger to discern, means आसानी से आप उसको डिसर्न कर सकते हैं, रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि ये बंगाल टाइगर है। तो ओके स्टूडेंट्स, इस पैसेज में उसने बताया कि आप बंगाल टाइगर को कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे, कैसे पहचानेंगे। अब देखते हैं passage number third. If strolling forth a beast you view, view का मतलब सी मीन्स देखना। If strolling, strolling का मीन मीनिंग होता है कि आप जब धीरे धीरे स्ट्रोलिंग करते हैं मीन्स वॉक करते हैं, टहलते हुए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ का मतलब ahead forward. A beast you view, जब आप किसी बीस्ट को देखते हैं, हुज हाइड, जिसकी हाइड का सेंस यहाँ पर किससे दिया हुआ है कि जो बीस्ट है मीन्स जो एनिमल है उसकी जो हाइड है, हाइड का सेंस यहाँ पर दे रखा है उसकी स्किन से। Whose hide with spots is pebbed, जिसकी स्किन पर क्या बने हुए हैं, पेपर्ड बने हुए हैं, मीन्स स्पॉटेड बने हुए हैं, मीन धब्बेदार है जो उसकी स्किन है। अब देख देखिए इस एनिमल को, इस पर क्या है, इसकी जो स्किन है जिस पर धब्बे बने हुए हैं, कुछ ऐसा है। तो as soon as he has leapt on you, और जैसे वो आपको देखता है वो आप पर क्या करता है, लेफ्ट करता है। लेफ्ट क्या है, लीप की सेकेंड फॉर्म गिवन है, मीन जंप करता है। तो you will know it is the leopard, तो आप तुरंत पहचान लोगे कि ये कौन है, लेपर्ड है, मीन्स तेंदुआ है। आप उसे देखते ही जैसे वो आपको देखेगा, आप पर जंप करेगा, तो आप तुरंत पहचान लोगे ये कौन है, तेंदुआ है। It will do no good to roar with pain, और उसके बाद आप पेन से कितना भी रोर करें, कितना भी चिल्लाएं, it will do no good, इससे कोई मतलब नहीं, मतलब आपको छोड़ेगा नहीं फिर। He will only leap and leap again, वो बार बार आप पर क्या करेगा, लेप क्या है, लीप की सेकेंड फॉर्म है जो शॉर्ट फॉर्म में राइट पोएट ने यूज़ किया है। तो लेप करेगा, फिर से लेप करेगा, मीन्स इस तरीके से वो आपके प्राण ही ले लेगा, इतनी बार वो जंप कर करके आप पर अटैक करता है। तो नेक्स्ट पैसेज देखते हैं। If when you are walking round your yard, जब आप अपने आंगन के चारों तरफ, यार्ड का मतलब एक ऐसा प्लेस जो एक वॉल से क्या है, कवर किया है, आप वहाँ पर वॉकिंग करते हैं। You meet a creature there, और वहाँ पर आप एक क्रेचर से मिलते हैं, क्रेचर का मतलब प्राणी, प्राणी से मिलते हैं। Who hugs you very very hard, जो आपको क्या करता है, बहुत टाइटली हग कर लेता है। Be sure it is a bear, तो आप तुरंत समझ जाइए कि ये कौन है, भालू है। बियर का मीन्स क्या है यहाँ पर, भालू से है, तो आप तुरंत उसको पहचान लेंगे कि ये बियर है, भालू है। If you have any doubts, और यदि आपके माइंड में कोई डाउट रहता है, I guess he will give you just one more caress, तो आपको वो एक और कैरेस दे दे, एक और टाइट हग करेगा, तो आप बिल्कुल पहचान लेंगे कि ये कौन है, भालू है। मीन्स इतना तगड़ा उसका हग होगा कि आपके तो प्राण ही निकल जाएंगे, इतना टाइटली वो क्या करता है, हग करता है। तो इस तरीके से आप आसानी से पहचान सकते हैं ये बियर है, ये भालू है। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट पैसेज देखते हैं कि though to distinguish beasts of prey, though यद्यप टू डिस्टिंग्विश, टू डिस्टिंग्विश का मतलब होता है रिकॉग्नाइज करना, पहचान करना, पहचानना। बीस्ट्स जानवरों को आप प्रे जो शिकार करने वाले जानवर होते हैं उनकी पहचान करना अ नोवाइस, एक किसके लिए, एक पर्सन, ऐसा पर्सन जो क्या है अनएक्सपीरियंस्ड है, मीन्स नौसिखिया। नोवाइस का मतलब क्या है, नौसिखिया पर्सन के लिए क्या होता है, माइट नॉन प्लस क्या हो सकता है, थोड़ा डाउटफुल हो सकता है, भ्रमित करने वाला हो सकता है, कंफ्यूज करने वाला हो सकता है। मीन्स यदि कोई नौसिखिया पर्सन है तो ये जो जंगली जानवर हैं, जो शिकार करने वाले जानवर हैं, उनको आसानी से पहचान नहीं पाएगा, भ्रमित हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल लेता है, the crocodile you always may tell from the hyena thus. जैसे कि क्रोकोडाइल और हाइना, हाइना का मतलब क्या होता है कि लकड़बग्घा, मीन्स लकड़बग्घे और क्रोकोडाइल मगरमच्छ को आप कैसे पहचानेंगे, उसकी पहचान क्या होती। तो यहाँ बता रहा है कि hyena come with merry smile, जब हाइना बहुत खुश होता है या कोई शिकार करता है तो बहुत ही खुश होता है, स्माइल करता है, मेरी मीन्स हैप्पीली स्माइल करता है। But if they weep they are crocodile, लेकिन यदि वो रोते हैं इसका मतलब वो क्रोकोडाइल्स होते हैं। आपने सुना होगा कि मगरमच्छ के आंसू, मगरमच्छ के आंसू काहे के होते हैं, दुख के नहीं होते हैं। वो जब बहुत खुश होता है, मीन्स अच्छा शिकार खाता है, अच्छा कुछ निकल जाता है, तभी उसके आंसू बाहर निकलते हैं। तो इस तरीके से हम पहचान लेंगे कि हाइना जब मुस्कुराता है, बहुत खुश होता है, इसका मतलब वो हाइना है। और यदि किसी एनिमल के आंसू बह रहे हैं तो तुरंत हम पहचान लेंगे कि ये क्रोकोडाइल है। तो स्टूडेंट्स इसमें हमने देखा कि किस तरीके से आप हाइना को और क्रोकोडाइल को पहचान लेंगे। नेक्स्ट पैसेज देखते हैं। The true chameleon is small. जो ट्रू कैमलियन, कैमलियन का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा छोटा सा, एक छोटा सा जीव जो बिल्कुल अ लिजर्ड, एक लिजर्ड की छिपकली की तरह, सॉर्ट ऑफ थिंग, एक सा, जो छिपकली की तरीके का होता है। यहाँ पर जो कैमलियन है, कैमलियन का मतलब होता है गिरगिट, है ना, जो बिल्कुल किस तरीके का होता है, लिजर्ड के तरीके का होता है, छिपकली के तरीके का होता है। He has not any ears at all, जबकि उसके कोई भी कान नहीं होते, मीन्स उसके एक भी कान नहीं होता है, होते हैं। And not a single wing, और ना तो उसके पंख होते हैं। If there is nothing on the tree, यदि पेड़ पर उसके सिवा और कुछ न दिखे, मीन्स पत्ती उत्ती कुछ भी न दिखे, it is the chameleon you see, तो आप वहाँ पर किसको देख सकते हो, कैमलियन को देख सकते हो, मीन्स गिरगिट को देख सकते हो। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस पर गिरगिट बैठा हुआ है। गिरगिट के बारे में आपने एक कहावत भी सुनी होगी कि गिरगिट क्या करता है, अपना रंग बदलता रहता है। तो इस तरीके से हम पहचान लेंगे कि ये क्या, कौन है, गिरगिट है। तो स्टूडेंट्स ये आपका चैप्टर एंड होता है और I think आप अच्छे से समझ गए होंगे।
आप हमारा YouTube channel Learn With Ashok ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आसानी से सारे वीडियोस मिल सकें। Thank you class.